हेलो एब्रिवन, वेलकम तू माय चैनल, भीहर वर प्रिक्षा और आप देख रहें बीवीपी हैल्थ, तो आज के इस सुरूर में लोग कवर करने वाले हैं, क्लास 12 हिंदी के चैप्टर वन के अब्जेक्टिव कोशन्स, इससे पहले हम लोग थेवरी का गलास कर चुके थे, अच्छे तरीके से, सांदर तरीके से, हम लोग जो पढ़ चुके थे, अगर आप लोग नहीं देखें वो वाला वीडियो, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट और साथी साथ उस वीडियो का लिंक भी दे दूँगा, और ये हमारा क्लास जो है, शुरू हो रही है, स्टार्टिंग से, अगर आप लोग जो है, अभी तक हमारे चैनल से नहीं जुड़े हैं, तो जुड़ जाएगा, और कम्प्लीट तरीके से, मैं आप लोग इसी तरीके से, पढ़ाने वाला हूँ, बिल्कुल फेस टू फेस, सभी सब्जेक्ट का, और भी हमारे साथ ए पढ़ाने वाले हैं, जो कि इस बार एक्जाम देंगे, तो आपका बहुत जादे काम आने वाली है, ठीक है, तो जादे हम लोग इधर उदर की बात ना करते हुए, डारेकल लिए हम लोग बढ़ेंगे, और उसके बाद लास्ट में थोड़ा सा डिसकस करेंगे, अगर आप हर एक चीज अच्छा लग रहा है, तो हमारे साथ जुड़ सकते हैं, जौएन हो सकते हैं, लास्ट मैं आप लोग को पूरी तरिके से बता दूँगा, हमारा एप्लिकेशन है, BBP Health, वहाँ पर आप जौएन हो सकते हैं, जुड़ सकते हैं, चले, तो सबसे पहला क्वेशन को आपको बताया भी था कि यह जो है पहुत जादे मोस्त इंपॉर्टन है ठीक है तो अप्शन में आप देखेंगे क्या है रामधारी सिंग दिनकर है उसके जैपरकाश नारण है उसके बाल कृष्ण भट है उसके मोहन राकस है तो देखेंगे बेसिकली हम लोग जो पढ़ है बाल कृष्ण भट के बारे में तो हमारा आंसर हो जाएगा जैसा कम वैसा पड़िनाम के लेकर जो है बाल कृष्ण भट है ठीक है अब जवाब दने की कोशिक करिएगा और आप लोगो वैसे पता है कि शुरुवात से हम लोग स्टार्टिंग जो कर रहे है तो आप लोग सब्सक्राइब हो सकता है और नहीं भी बता सकते बाद कोई बात नहीं आप लोग लोग देखे दूसरा क्षेन बढ़के पिता का क्या नाम था ये दो हैर बीस में पूछा गया क्वेशन है बहुत जादे इंपोर्डन है आप लोग देख रहे होंगा आप लोग देनी क्या है तो देखे इनि बाल किष्ण भट के पिता जी का नाम जो था वो बेनी परसाथ भट था मतलब हमारे अंसर जगा बी नंबर करेक्ट हो जग रहे हैं अगर नहीं भी आ रहे हैं तो आप लोग अग्दम पढ़ते जाएगा आ जाएगा सभी कुछ आ जाएगा मैं आप मांक से लाना चाहते हैं तो हमारे चैनल से और हमारे एप्लिकेशन जूट जाएगा हंड्रेट परसेंट इस बार भी लेकर आया है और पिछले पांच साल से मैं पढ़ा रहा हूं तो सारे लेकर आ रहे हैं ठीक है अब थार्ड नंबर देखें दम होती सेंगवर किस लेकर क यहां पर 2020 में यह पोजिशन जो है आयसी में पूछा गया है ठीक है और अगर आप लोग आईसी आईकॉम बीकॉम नहीं आईसी आईकॉम और आप लोगर कॉमर्स हैं ठीक है तो यह सारा जो है हिंदी इंग्लीश और उर्दू सभी का सेम होता है आप लोग गब्राइए ग आप लोग इसको याद रख लिजेगा ठीक है अब देखेंगे अगला कुशन देखते हैं क्या बोल जा रहा है हमारा फूर्थ नमबर कुशन बाल कृष्ण भट जी की रचना बातचीत क्या है तो बातचीत के बारे में क्या है यह बातचीत आखिर है क्या एकांकी है कहानी है या तरह स्मरन है या फिर ललित निबंद है देखें बातचीत जो बेसिक लिए आता है बाल कृष्ण भट तो ललित निबंद के अंत्रगत आता है तो हमारा ऑप्शन हो जाएगा डी नमबर करेक्ट हो जाएगा अब देखेंगे अगला कुशन देखेंगे क्वेशन नम है अम लोग लाइफ क्लास जो है सेवन क्लोग क्लोग से रमजानबाद करेंगे ठीक ना इद बाद ओके चले तो यहाँ पर देखें बाल किस नमट किस यूग के निबंद कारते तो आपको ऑप्शन में यहाँ पर दिया हुआ हुआ है और थियोरी क्लास जो किये होंगे तो क्लास जो मजा आ रहा होगा यहाँ परसाथ यूग है भारत दुदू यूग के निबंद कारते तो व भारत दंद यूगों के और भारत दंद यूग से ही वह परणा ले करके प्रवाइत हो करके वह क्या ठीक है कि वह इंस एसे हैं मनुष्री की बातचीत का उत्तम तरीकां क 150 बेस्ट तरीका सबसे इसे मेतोड क्या है कि विधिता और बात करना या फिर तरकपुर्ण बात करना या फिर भीड से बात करना या फिर अवाक होकर अपने से बातचीत करना अवाक होकर अपने से बातचीत करना मतलब क्या होता है धहरी पुर्वक और अपने आप में एक जो है अच्छे धंग से बात करना क्योंकि इन्हीं बात्चीत में बालकृष्ण बढट जी बात किये हैं कि किसी इंसान के किसी व्यक्ति के अंदर एक ऐसा गुल होना चाहिए जो अपने आप से खुद बात जो है कर पाए और वह अपने आपका भ्रास निकाल पाए अवाग होकर बात करना मतलब निश्चिंद क्या है सनवाद में सबसे में सनवाद क्या हम अंदर नदर रहेगा तो तो आप simply होना by होना चाहिए जो कि हम बोल रहे हैं वो सही बोल रहे हैं जैसे अभी मैं बोल रहा है तो मुझे लग रहा है कि मैं सही बोल रहा हूं ठीक है तो यह वाली आत्मियता सभी के अंदर होनी चाहिए यह बाल क्रिश्ण भट जी अपने चैप्टर मैं बता हैं बातचीत में ठीक है कोईशन है एट नमबर बाल कृष्ण भठ का जन्म नहीं हुआ था कहां पर हुआ था और कितने इस भी में हुआ था यह पूछा गया आप लोको यह देखिए यह पूछा गया है कॉमर्स और ISD के एक्जाम में तो देखिए सब्जेक्ट का में आप लोको पढ़ाने वाला हुआ और हमारे साथ और भी टीचर्स है आपको जो लाइब क्रासे एप पर भी देने वाला है सब्जेक्ट का चाहते तो कॉमेंट करके बोलेगा के सर यह सब्जेक्ट का वीडियो चाहिए मैं आप लोगों को दे दूगा ठीक है अब देखें सन्योगीता स्वेंगवर रचना है तो किसकी क्रचना है इसके बारे में भी आपको मैं बताया था बाल कृष्ण बढ़ा है उसके बाद है निप परताप नारेन मिश्र की या फिर स्रीनिवास दास की या फिर मैतिली शन्ड गुद्द की तो करेक्ट आंसर की अब देखें कौन सी रचना बाल कृष्ण भटकी नहीं है अब यहां पर पूचा गया कि कौन सी आईसी रचना जो बाल कृष्ण बटकी नहीं है अगर आप लोग त्योरी का ग्लास को कर लिए होंगे जिसका डिस्क्रेप्शन में लिंक दिया हुआ है आप लोग कर लिजे Biology जुआ है कiden सर्फ हो जाएगा रइट एंसर क्या है प्रिक्षा जो आइट एंसर डी हो जाएगा बाल करिक्षा अब आगे देखते है फिर कौन सी रचना बाल क्रिश्ण भठकी है रेल का टिकट खेल कच्वा दर्म रेनु का उसके प्राच्य विदा तो यहां पर राइट एंसर की बात करेंगे तो यह नंबर हो जाएगा नहीं रेल टिकट खेल राइट एंसर हो ठीक है मैं आपको पता है थियोरी क्लास करने हुए मज़ा आ जाएगा यह सही बात में कहरा हूँ आप लूग को तो दीखे आज थोड़ा सा कैमरा का एंगल थोड़ा सा सही हो जाएगा उसके बाद शायद मेरी फोटो जैसा भी दिख रहा है फिर जैसा भी देखें मुझे से क्या लेना देना आप लूग को पढ़ाई में ध का डेट भी अगर आप लोगों पता होगा तो थेओरी क्लास जो पढ़े होंगे तो उसको पता होगा लेकिन मैं आभी आप लोगों को नहीं बता रहा हो क्योंकि यह कुशन नीचे दिया हुआ है ठीक है तो आप लोग बस इतना याद रहें मासिक पत्र जो है क्या होगा जैस कि बात्चीत किस विधा की रचना है तो बात्चीत किस विधा की रचना है अलोचना है गीत है शोध है निबंध है और अगर पूचा जाएगा यह थ्यान देगा जरूर से आप लोग अगला कुशन देखे कि क्या बोला जारा करें कि फर्डी नंबर रॉबिसन कुरूसू ने 16 वर्स के उपरां किसके पर मुक से बात सुनी थी तेकर रॉबिसन कुरूसू जो है 16 वर्स में क्या होता हूँ जंगल में रहा करता था तो बातचीत एक ऐसा वैक्ति क्या होता है कि जब आपस में बात्चीत सुनता है तभी सीखता है तो यह चीज ने प्रैक्टिकली क्या के रॉबिसन कुरूसू को जंगल में जाकर करके जो है रग दिया और जंगल में बच्पन से हो रहा तो उसको कोई भी लेंग्वेज नहीं आया बिल्कुल चिडिया का वह भासा समझने लगा था और चिडिया से बात्चीत करने लगा था तो इनसान को जब तक कोई बात अगर उसके कान में नहीं जाती हो सेखेगा ने तो वह फ्राइडे की बात उनी उसके मुँए एक बात सुनी थी ठीक है तो जब रॉबिसन पूरूसू ने मतलब सुना तो व अहली बार वह सुना था यह ध्यान रखिएगा आप लोग अब अगला देखिए कि बात्चीत सिर्सक निवंद के निवंदकार कौन है तो यह तो आप लोगो बेसिकली पता ही होगा यह बेसिक चीज़ है तो राइट इंसर का बाल कृष्ण भट हो जाएगा राइट ओके अगला कृष्ण देखते हैं क्या बोलो दरहा कह रहा है कि बात्चीत के माध्यम से बाल कृष्ण भट क्या बतलाना चाहते थे तो बाल कृष्ण भट जो बात्चीत के जरीए क्या बतलाना चाहते हैं तो आपका ऑप्शन यहापर देखें क्या हो बात्चीत की शैली जो ब अपने आप में एक जो है दुख होता हमको ठीक है जिस तरीके से जानवर अभी एक जानवर है गाए बैस है तो वह अपना बादची दूसरे से नहीं कह पाता है तो यहीं चीज जो है बादचित्य शैली बताया है बाल कृष्ण बट राइट चलिए अब अगला कुशन देख साहित्यों के एडिशन उसके बाद स्टील के स्रेनी में रखा था तो आपको आप्शन में बता दे रहा है पर क्या है हजारी परसाद वेदी डॉक्टर नागेंद्र राम चंदर शुकल उसके बाद रामिराज शर्मा तो राम चंदर शुकल करेक्ट अबर उन्होंने क्या क क्या होगा चीन नमबर रुगा और यह संस्कृत भी अपने घर में ही अपने से खुद से अध्यान किये ठीक है अगला कुशन कि क्या बोला देश बाल कृष्ण भट का निवास अस्थान कैसा कौन सा है तो बाल कृष्ण भट का निवास अस्थान का तो यहां पर करेक्ट अगला कृष्ण देखते हैं क्या बोला दो रहा है उनीस नमबर नाइटी नमबर बाल कृष्ण भट जी ने किस पत्रेका संपादन किया था तो बाल कृष्ण में बताया था ना कि यह आपको कई बार आएगा और यह एक्जाम के लिए काफी इंपोर्टन है यह आप लोग ध्यान जरूर रखेगा कि बाल कृष्ण भट किस पत्रेका का संपादन किया था किस पत्रीका पर वो लगातार काम करते रहे थे तो यहाँ पर क्या रहेगा हिंदी परदीप करेक्ट अंतरों का यह मासिक पत्र था और अब देखें अगला क्या बोले है कि ब लोगों के था क्या ठीक है तो देखिए मैं आप लोगों को जितने भी सारे कुशन करा रहा हूं यह बहुत जादे इंपोर्टन है आपको से से वोकर बढ़ना है यह अगर आप लोग अपने मांबाप का नाम रॉशन करना चाते हैं चारसो असी Marks तक लाना चाते हैं फिर चारसो पचास ऐजी लिए आ जाएगा अगर हमारे Pen तक बने रहना, जब तक आपका एक्जाम ना हो जाए, तब तक मैं आपका साथ में बना रहूंगा, इसी तरीके से आप लोग भी बने रहने हैं, हमारे साथ ठीक है, चले, और motivate के लिए आप लोग share जरू करिएगा यार, क्योंकि सब को motivate चाहिए, और share करना है, आप लोग को like share करके, अब देखी, कौन सी रचना बाल किष्ण भट द्वारा रचित नहीं है, पूछा गया है, यहाँ पर देखी कि नहीं है, पदमावती, वेनी सनार, मेग दूतम, या फिर क्या हो जाएगा, तो यहाँ पर जो हमारा करेक्टर आंसर की बात करेंगे, तो इसका राइट यहाँ पर आइटन से रखाओगा, यहाँ यह वाला करेक्टर आपन्यास है, और आपको यह भी चीज ने थोरा समय बता है, नहीं कि उपन्यास कौन सा है, और कौन कौन से जो है, आपके साहित तक यह सारा कुछ में बता दूँगा, आप लोग को दुबारा से ठीक है, बस आप लोग आप में जॉइन हो जाएगे, 100% है, कि आप लोग को सभी एगदम 100% के साथ बता रहों कि आप लोग के तैयारी गरेंटी हो जाएगी, अब अगला देखिए, नाटक के प्रारंब में होने वाले मंगल पार्ट को क्या कहा जाता है, तो यहाँ पर आइटन से क्या हमारा बी नमबर राइट हो जाग राइट, अब देखिए, अगला कोशन दिखते है, क्या पर अगरें, रॉबिसन कुरूसों को कब तक मनुष्ण का मूँ देखने नहीं मिलाता है, कि मूँ देखने का मतलब को उसको जंगल में जो रखा गया था, उसको नहीं मूँ देख राइट, चलिए, बच्पन से ही, अब देखिए, अगला कोशन दिखे, 25 नमर कोशन, बोलने से मनुष्ण में रूप का साक्षात का रहता है, यह किसने कहा था, तो यह बेसिकली चीज है कि जो इंसान बोलेगा, तब ही नहीं हम बोल सकते कि यह पढ़ा लिका है, यह कारह होता है, किसने कहा था, तो Edison ने कहा था, क्या नम था, Edison ने कहा था, या फिर Benne Johnson ने कहा था, खौन सो जगा, तो यह जो कहा था, Ben Johnson ने कहा था, तो B नंबर, जारी, एए हो जाहिए अगलाрашा थी, जालो, अगला वक्षन किा वलूघ कर द'. कि असल बाति बात्चित सिर्फ दो खीव के साथ हो सकती है किसका मत ये तो ये लिय। यह वाला नहीं गड़त हो जगा ये वाला की हो जग का हृ दो एक्टियों के सांती हो सकती, यह सही बात है, या मैं आप लोगों को थियोरे में भी पढ़ाया था, अब देखे, एडिसन के अनुसार, असल बातचित कितने लोगों के बीच हो सकती है, सोरी, हाँ, बिल्कुर ये वाला साक्षात कर जो होगा है, बेन जांसन ने कहा था, यह बी नंबर करेक्टर होगा, देखे होता है, यह आप लोग थोड़ा सा, यहनी, कवर कर लीजेगा, और दो एडिसन, एडिसन ने कहा था, ठीक है, तो देखे यार, मैं आज ने इत्वा से इसलिए बहे करा हूँ, क्योंकि अभी मैं बहुत सारा वर्क करके आया, और डार के साथ आपको 450 के लिए मैं पढ़ा दूगा, ठीक है, असल बातचीत के साथ हो सकती है, तो यह नमबर जागा, तीन चार यह गलत हो जाएगा, ठीक है, बहुत बढ़ियां, अब आगे देखेंगे, बातचीत से मन किस परकार का हो जाता है, तो बातचीत से मन करोद बुन, अगर हम बातचीत किसी से करते तो क्रोज हो जाते हैं, नहीं गलत हो जाता है, भारी और बेजील हो जाते हैं, यह भी गलत बात है, अब जो कि हलका और स्वच्छ हो जाते हैं, जो हमारे दिल में रहता है, हम बातचीत करके क्या हलका और स्वच्छ हो जाते हैं, तो राइट खित कर न होने से चिच रिश्टी गुंगी परतीट होती है तो आप íre्ट शक्ति स्रंवर्ण सकति मतला हम सुन्ते हैं उसको बता है वाख शक्ति वाख शक्ति के न होने से जो इस सर्छत हो था तो आ ठीक है घ। अब अग्ला देखं ये अ wurde ने हैं कि अगला कुछ नमर्ट थार्ट नमर्ट आट ओफ कर्णोर शेशन जो है युरोप के लोगों में आपको थिएरी गलास में पढ़ाया था तो यहीं लोगों के अंदर जो है बात करने का शंता को क्या बोला जाता है आट ओफ सेशन ठीक है तो यूरोप के लोगो और अफरिका गलत हो जागा भारत तैन्दु युग के तो उहाँ पर तो आज हम लोग जो है theory के साथ साथ इस chapter को complete कर रहे हैं तो आज मैं आप लोग को मेन और important चीज जो जानकारी देने वाला हूँ वह अचीज आप लोग ध्यान से सुनिएगा ठीक है काउन नहीं चाहता है कि 400 प्लस मार्क्स लेकर आएं 400 प्लस मार्क्स लाना आप लोग के लिए easy है लेकिन अभी से पढ़ना पढ़ेगा आप सोचेंगे क्या कि दो मेना पढ़के 450 लेकर आजाए तो यह easy नहीं है ठीक है तो कि सबको पढ़ना पढ़ता है एक आपको उधारन म होगा और वह क्या होगा कि सब कुछ उसका इंदम भ्रोथ भी होगा लेकिन वहीं पर अगर हम क्या करेंगे सचेंगे कि नहीं अभी नहीं के बात भी पढ़ेंगे तो ऐसा नहीं होगा मैं आप लोग के लिए पैड़ कॉर्स चला रहा हूं जिसमें आप लोग को study material PDF नॉट सब्सक्राइब करने वाला हूं तो आप लोगों को क्या करना है कि यहां पर देखें अभी है अभी है लेकिन अगर आप लोग वहां पर एक कूपन कोड है वहां पर कूपन कोड अगर यूज़ करेंगे तो 469 में साथ रुपय में आपको जो है कॉर्स मिल जाएगा पूरे साल के लिए ठीक है तो हम आपको क्या करना कि इस एप को डाउलोड कर लेना है और देखें आप लोग ना है अगर कोई भी डाउट हो कोई भी प्रब्लम हो तो इस नंबर पर आप लोग वाटसप कर सकते हैं ठीक ह है यहां पर गलत हो जगा आँ एट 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 नाइन ओठीक है सेवन नैंज जरो ठीक है अप लोग वाटसप यापर पर कॉल कर करके जानकर ले सकते हैं और हमारा टिलिग्राम आप लोग जोएगा टिलिग्राम है बीवी पी ऐल वहां पर जोईन हो जाएगा मैं इस PDF को अभी मैं आप लोग को दे दे रहा हूँ तो आज का हमारा live session और classes इतना ही तक था और कोई भी doubt हो अधिक सथी जानकरी के लिए आप संपर कर सकते हम से कोई भी problem हो कोई भी समस्या हो सभी subject हो आप लोग कोई भी समस्या हो या फिर कोई भी doubt हो कोई भी आप कुछ समें